हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, study smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, english vocabulary से आज हम देखेंगे Part 4 किसका, Word Power Made Easy Series का। और यहाँ पे हम बात करेंगे साइंस और SCIENTIST के बारे में कि कौन से साइंस को क्या कहते हैं और कौन से साइंस के क्या SCIENTIST के नाम होते हैं। तो ध्यान से देखिएगा ये वीडियो। अगर आपने पिछले तीनों पार्ट्स नहीं देखे हैं तो आप उन तीनों पार्ट्स को देख लीजिए ताकि आपको पूरा का पूरा नॉलेज हो जाए, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। वोकेबलरी अगर आपकी इंप्रूव नहीं होगी तो आप english सेक्शन में अच्छा नहीं कर सकते हैं। ग्रामर पढ़ने से आपकी english तेज नहीं होगी। वोकेबलरी को आप अपने जितना इंप्रूव करेंगे उतना ही ज़्यादा आप english में नंबर पा सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं वोकेबलरी पूछी नहीं जाती, डायरेक्ट आपसे वोकेबलरी पूछी नहीं जाती है, एग्जाम में एक दो क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, लेकिन इनडायरेक्ट अगर देखिए तो पूरा जो 40 या 50 नंबर का पेपर अगर होगा तो वो पूरा का पूरा आपका वोकेबलरी पे ही बेस्ड होगा। क्योंकि अगर आपको शब्दों के मतलब नहीं पता है तो ना तो आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कर पाएंगे, ना तो आप क्लोज टेस्ट कर पाएंगे, ना तो आप डबल फिलर्स कर पाएंगे, ना तो आप पैराजम्बल्स कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको शब्दों के मतलब नहीं पता है, कौन सा शब्द कौन से सेंस का है, कौन से टोन में बोला गया है, कुछ नहीं पता है आपको। तो आप अगर रूट वर्ड्स के जरिए आप शब्दों को जानते रहेंगे, उनका फॉर्मेशन कैसे हुआ है जानते रहेंगे, तो बहुत आसानी से सब कुछ आप क्लियर कर पाएंगे और ये जो english वाला सेक्शन है आपका आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं Part 4। यहाँ पे पहला शब्द है एंथ्रोपोलॉजिस्ट। एंथ्रोपोलॉजिस्ट क्या होता है मैंने आपको बताया है पिछले भी पार्ट में जब रूट वर्ड पढ़ा रहा था मैं Word Power Made Easy Series से पहले। इसका मतलब क्या होता है, the field of all mankind, how we developed in mind and body from primitive cultures and early forms. मतलब कि यहाँ पे क्या होता है, मानव जाति का अध्ययन होता है। एंथ्रोपोलॉजिस्ट कौन होता है, ऐसा वैज्ञानिक जो मानव जाति का अध्ययन करता है। एंथ्रोपोलॉजिस्ट है मतलब ये SCIENTIST का नाम है। और इसकी शाखा क्या होगी, तो केवल यहाँ पे I S T जो लगा इसको हटा करके वाई लगा दीजिए, एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी का मतलब ऐसा विज्ञान या फिर ऐसा अध्ययन जिसमें मानव जाति के विकास का अध्ययन होता है। मतलब कि हम आदि मानव से, मतलब एकदम पुराने समय से कैसे अब तक डेवलप हुए हैं, क्या कुछ चेंजेस हुए हैं हमारे दिमाग में, हमारी बॉडी में, पहले क्या था अब क्या नहीं है, वो सारा जो अध्ययन होता है वो एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत ही आता है। और जो इस अध्ययन को करता है उसे कौन क्या कहते हैं, एंथ्रोपोलॉजिस्ट। एंथ्रोप, यहाँ पे एंथ्रोपोस ये जो आपका है रूट वर्ड है, जिसका मतलब क्या होता है, मैनकाइंड। इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है। और इससे बहुत सारे शब्द आपके बनते हैं, जैसे एक तो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हो गया, एंथ्रोपोलॉजी हो गया, फिलेंथ्रोप होता है और एंथ्रोपॉड होता है। बहुत सारे शब्द मैंने आपको पहले भी बता रखे हैं, तो फिर से रिपीट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वही वही अगर रिपीट करूंगा तो आप नया क्या सीखेंगे। तो जिन लोगों ने नहीं देखे हैं तो वोकेबलरी के 10-15 वीडियोज़ जो पहले मैंने बना रखे हैं उनको जाके देख सकते हैं। बहुत ही आपको सुधार देखने को मिलेगा अपने वर्ड के फॉर्मेशंस में और वर्ड पावर आपकी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी। दूसरा वर्ड देखते हैं क्या है, एन एस्ट्रोनॉमर। एस्ट्रोनॉमर कौन होता है? एस्ट्रोनॉमर वो व्यक्ति होता है, वो साइंटिस्ट होता है जो किसके बारे में अध्ययन करता है, वो अध्ययन करेगा प्लैनेट्स के बारे में, गैलेक्सीज के बारे में, स्टार्स के बारे में और जो भी यूनिवर्स में सारी चीज़ें फैली हुई उनके बारे में जो अध्ययन करता है वो क्या कहलाता है, एस्ट्रोनॉमर। ओके, अब यहाँ पे रूट वर्ड क्या है एस्ट्रोनॉमर में वो समझ लें। तो यहाँ पे एक रूट वर्ड है एस्ट्रॉन। एस्ट्रॉन का मतलब होता है स्टार से, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एस्ट्रॉन का मतलब क्या होता है, स्टार। नोमोस का मतलब होता है अरेंजमेंट या फिर कोई नियम या फिर कोई ऑर्डर हो तो उसे हम कहते हैं नोमोस, ठीक है, ये आपको कई जगह पे देखने को मिलेगा। इसी से आपका शब्द बनता है एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी का मतलब एस्ट्रोनॉमर जो काम करता है वो जो अध्ययन होता है उसे क्या कहेंगे, एस्ट्रोनॉमी। एस्ट्रोनॉमी के अंतर्गत जितने भी स्टार्स हैं, गैलेक्सीज हैं, यूनिवर्स हैं, उनका अध्ययन किया जाता है और जो व्यक्ति अध्ययन करेगा वो क्या कहलाएगा, एस्ट्रोनॉमर। और यहीं से आपका एक शब्द और बनता है क्या, एस्ट्रोलॉजी। एस्ट्रोलॉजी तो समझते होंगे, सुबह सुबह अगर आप टीवी खोल के बैठते होंगे तो आपको सारे समाचार चैनलों पे बहुत सारे लोग टीका लगा के देख, देखने को मिलते होंगे। वो कौन होते हैं? वो होते हैं एस्ट्रोलॉजर होते हैं। और वो जिस शाखा का अध्ययन उन्होंने किया होता है वो क्या कहलाती है, एस्ट्रोलॉजी। मतलब which assesses the influence of planets and stars on human events. मतलब हमारे शरीर के ऊपर किस ग्रह का क्या प्रभाव पड़ रहा है, हमारी राशि कौन सी है, उस पर कौन से ग्रह चल रहे हैं, कौन सी जगह पे कौन सा ग्रह, उसका असर क्या पड़ेगा, ये जो आपका पूरा अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है, एस्ट्रोलॉजी, जिसे ज्योतिष विज्ञान हम हिंदी में कहते हैं, ठीक है। और ये व्यक्ति जो इस अध्ययन को करता है या इसकी जो प्रैक्टिस करता है क्या कहलाता है, एस्ट्रोलॉजर। ओके, एक टर्म इससे और बनता है क्या, एन एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट का मतलब क्या होता है, एस्ट्रोनॉट जैसे यहाँ पे लिखा है is a sailor among the star. Greek word इसमें है नॉट्स। नॉट्स का मतलब क्या होता है, सेलर। सेलर का मतलब, सेलर का वैसे तो बेसिक मतलब होता है जो समुद्र की यात्राएं करता हो, नाविक, उसे कहते हैं सेलर। लेकिन एस्ट्रोनॉट है तो वो किसकी यात्रा करता है, स्टार्स के बीच में यात्राएं करता है, सितारों के बीच में या यूनिवर्स में जो जाता है उसे क्या कहलाता है, एस्ट्रोनॉट। जैसे एग्जाम्पल्स के बहुत सारे, जैसे कल्पना चावला का एग्जाम्पल है, वो क्या थी, एस्ट्रोनॉट थी, ठीक है। हमारे देश के राकेश शर्मा क्या थे, एस्ट्रोनॉट। तो एस्ट्रोनॉट का मतलब जो व्यक्ति धरती से अंतरिक्ष में जाता है, अंतरिक्ष की यात्रा करता है, वो क्या कहलाता है, एस्ट्रोनॉट। इससे एक और आपको शब्द देखने को मिल रहा होगा जो आपके लिए थोड़ा सा अनफेमिलियर होगा इस संदर्भ में, डिजास्टर। ये आपका कैसा रिलेटेड है इससे, तो देखिए यहाँ पर भी आपका ये एस्टेरॉन ये आया है, डिजास्टर में भी ये एस्टर, ठीक है, ये एस्टर आया है, ये क्या है, इसी से रिलेटेड है डिजास्टर शब्द भी। आप कहेंगे कि ये स्टार से कैसे रिलेटेड हो, डिजास्टर का मतलब क्या होता है कि कहीं पे आंधी तूफान आ गया, एकदम तबाही मच गई, उसे क्या कहते हैं, डिजास्टर। तो ये डिजास्टर शब्द भी एस्ट्रॉन से ऐसे बना है। डिस का मतलब तो होता है अगेंस्ट, ये डिस कहीं भी लगा रहेगा, डिस का मतलब क्या होता है, अगेंस्ट, ठीक है, मतलब विरुद्ध में।
एस्टर का मतलब क्या होता है? स्टार, मतलब सितारों के विरोध में। तो पहले के ज़माने में लोग ऐसा समझते थे कि जो मानव जाति है या धरती पे किसका शासन होता है, किसके द्वारा ये धरती की सारी घटनाएं गवर्न होती हैं, वो होते हैं स्टार्स। स्टार्स ही हमारे ऊपर राज करते हैं, उन्हीं के जरिए हमारे आसपास की सारी घटनाएं होती हैं। जैसा कि एस्ट्रोलॉजर्स अभी भी कहते हैं कि ऐसा राहु केतु ये सब ऐसा हो जाएगा, शनि आ जाएगा तो ऐसा हो जाएगा, तबाही मचेगी, ये सब होगा। तो वैसे ही पहले के लोग समझते थे। तो उसी के क्रम में कहा जाता है कि जब भी कभी कोई तबाही आती थी, कोई तूफान आता था, भूकंप आता था, तो लोग समझते थे कि सितारे उनके अगेंस्ट में हो गए, मतलब उनसे नाराज हो गए हैं, इसीलिए ये आपका टर्म कॉइन हुआ डिजास्टर, मतलब सितारों के विरोध में। ठीक है, तो वहाँ से ये शब्द बना है, तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम शब्द पे चलते हैं जिसे कहते हैं जियोलॉजिस्ट। जियोलॉजिस्ट कौन सा पर्सन होता है? जियोलॉजिस्ट ये आपका बना है जो आपकी शाखा होती है जियोलॉजी, ठीक है, जियोलॉजी जो शाखा होती है उसका जो अध्ययन करता है वो कौन होता है? जियोलॉजिस्ट। आप कहेंगे जियोलॉजी में क्या होता है? तो जियोलॉजिस्ट क्या काम करता है? हमारी धरती, जो धरती है उस पे सतह से लेकर के उसके अंदर तक क्या कुछ है उसके बारे में जो भी अध्ययन करे क्या कहलाएगा? जियोलॉजिस्ट। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है how did our planet come into being and what is it made of, how were it mountains, oceans, river, plains and valleys formed and what's down deep if you start digging. मतलब कि हमारी धरती कैसे बनी, माउंटेन्स कैसे बने, ओशियंस, रिवर्स, प्लेन्स सब कैसे फॉर्म हुए, कैसे बने, भूकंप आया, ज्वालामुखी का उद्गम कैसे हुआ, कब कौन सा माउंटेन बना, कितने साल कौन सा पुराना है, कहाँ पे बारिश ज़्यादा होने की संभावना है, किस वजह से ऐसा होगा, किस वजह से ऐसा नहीं हुआ। मतलब धरती के चारों तरफ की जो भी घटनाएं होती हैं, धरती से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं, उनका अध्ययन जो करता है वो कौन कहलाता है? जियोलॉजिस्ट। मतलब इसे हम कहेंगे क्या? भूवैज्ञानिक। ठीक है, भूवैज्ञानिक। ये शब्द बना किससे है? जियो से बना है, जी या फिर जियो। जियो का अर्थ क्या होता है? अर्थ। ध्यान रखिएगा ये वाला जियो नहीं है, जी ई ओ है जियो। ठीक है, जियो का मतलब क्या होगा? अर्थ। अर्थ मतलब धरती। और इसी से आपके कुछ और टर्म कॉइन होते हैं, जैसे क्या है? जियोमेट्री। जियो का मतलब क्या? अर्थ। मेट्री मैंने आपको बताया था, मेट्रॉन किसमें बताया था? पार्ट थ्री में। मेट्रॉन का मतलब मेजरमेंट, मतलब जो धरती की नाप नाप जोख करे वो अध्ययन क्या कहलाएगा? जियोमेट्री कहलाएगा। आगे लिखा भी हुआ है मेजरमेंट ऑफ अर्थ। लेकिन ये एक्चुअली में है क्या? ये है आपकी मैथमेटिक्स की एक ब्रांच जिसके अंतर्गत हम अलग-अलग शेप का अध्ययन करते हैं। आप लोग तो जानते होंगे, अगर ssc वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी ज्योमेट्री पूछा जाता है, ट्रायंगल का एरिया पूछा जाता है, क्वाड्रिलेटरल पूछा जाता है, पेंटागन पूछा जाता है। तो ये सब क्या है? ज्योमेट्री के अंतर्गत आता है। यहाँ पे नीचे लिखा भी हुआ है, आप समझ सकते हैं। एक टर्म इससे और क्या बनता है? जियोग्राफी। जियो का मतलब क्या? धरती। ग्राफी का मतलब क्या? ग्राफी आपका किससे बना है? ग्राफीन से। अब देखिए जो पहले पढ़ चुके हैं वही सब काम में आ रहा है। ग्राफी का मतलब क्या है? टू राइट, मतलब किसके बारे में लिखना? धरती के बारे में लिखना। इज राइटिंग अबाउट और मैपिंग द अर्थ. जियोग्राफी का मतलब क्या? ऐसी शाखा या ऐसा ऐसा सब्जेक्ट जिसमें धरती के बारे में लिखा हो कि कहाँ पे क्या पाया जाएगा, कहाँ पे कैसी वनस्पति होगी, कहाँ पे कैसी ज़मीन होगी, कहाँ पे कैसे पहाड़ होंगे, ये सारा कुछ किसके अंतर्गत आएगा? जियोग्राफी के अंतर्गत। ठीक है, तो अगर आपने रूट वर्ड्स पढ़े हुए, कितना आसान है समझना। जियो का मतलब अर्थ, ग्राफी का मतलब लिखना, और ये जो व्यक्ति करेगा वो क्या कहलाएगा? जियोग्राफर। ओके, इतना तो आप समझ गए होंगे। अब नेक्स्ट वर्ड पे हम चलते हैं, बायोलॉजिस्ट। बायोलॉजिस्ट का मतलब क्या है? ये आपका समझ सकते हैं, बायो का मतलब क्या होता है? लाइफ। ये आपका बायोलॉजी से बना हुआ है, मतलब जो बायोलॉजी का अध्ययन करता है वो क्या कहलाता है? बायोलॉजिस्ट कहलाता है। और इस अध्ययन में होता क्या है बायोलॉजी में कि आपके छोटे से छोटे कीड़े मकोड़ों से लेकर के बड़े से बड़े या फिर अलग अलग तरह के जानवरों का पूरा स्टडी, चाहे वो कितने भी सिंपल हो चाहे वो कितने कॉम्प्लेक्स हो, सबका स्ट्रक्चर कैसा है, लाइफ स्टाइल कैसी है, किस कौन किसका भोजन क्या होता है, कौन कहाँ पे पाया जाता है, कौन सा जानवर कहाँ पे उगता है, कौन सा प्लांट कहाँ पे पाया जाता है, कैसे पाया जाता है, उसकी ग्रोथ कैसे होती है, ये जो सारा अध्ययन होगा वो किसके अंतर्गत आएगा? बायोलॉजी के अंदर। और ये जो अध्ययन करेगा वो क्या कहलाएगा? बायोलॉजिस्ट कहलाएगा। एक बड़ा टर्म है, इसके अंतर्गत विज्ञान की और सारी शाखाएं आती हैं, जैसे जो प्लांट का अध्ययन करेगा वो अलग हो जाएगा, जो कीड़े मकोड़ों का अध्ययन करेगा वो अलग हो जाएगा, जो आपके मनुष्य का अध्ययन करेगा, एनिमल का अध्ययन करेगा वो अलग हो जाएगा। तो ये सब उसके अंतर्गत डिवाइडेशन होता है। लेकिन एक जो मेन ब्रांच है वो क्या है? बायोलॉजी है, और उसका अध्ययन कहने वा, करने वाला क्या कहलाएगा? बायोलॉजिस्ट कहलाएगा। टर्म किससे बना हुआ है? बायोस से बना हुआ है। बायोस का मतलब क्या होता है? लाइफ, मतलब जीवन। इससे और टर्म क्या बनते हैं? बायोग्राफी। बायो का मतलब तो समझते हैं लाइफ, ग्राफी का मतलब ग्राफीन से लिखना, मतलब अपनी जिंदगी के बारे में लिखना। बायोग्राफी हम कहते हैं। बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी, ये दोनों शब्द आपके बड़े इंपॉर्टेंट है और डिफरेंस भी इसमें आता है। बायोग्राफी का मतलब क्या है? राइटिंग अबाउट समवन्स लाइफ। जैसे अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति की जीवनी अगर लिखते हैं तो वो क्या कहलाएगी? बायोग्राफी कहलाएगी। अगर इसी में एक शब्द आ जाता है ऑटो, ऑटो का मतलब क्या होता है? सेल्फ कंट्रोल्ड, मतलब जब आप अपनी जीवनी खुद से ही लिखें तो क्या कहलाएगी? ऑटोबायोग्राफी। इसीलिए अगर किसी की किताब लॉन्च होती है तो उसमें टर्म देखिएगा क्या लिखा है, बायोग्राफी है वो या फिर ऑटोबायोग्राफी है। ऑटो मतलब होगा तो उस व्यक्ति ने अपनी जीवनी खुद लिखी होगी, केवल बायोग्राफी होगा तो उस व्यक्ति की जीवनी किसी और व्यक्ति ने लिखी होगी। ओके, फिर इसी से एक टर्म आपका बनता है बायोप्सी। बायो का मतलब तो लाइफ, बायोप्सी का मतलब क्या होगा कि जैसे लिखा है अब medical examination frequently perform when cancer is suspected. Biopsy और ऑटोप्सी ये दोनों टर्म भी आपके काफ़ी कंफ्यूजिंग है, दोनों में डिफरेंस क्या है अगर ये आप समझ लेंगे तो आगे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा और सही जगह पे आप इनको यूज़ कर पाएंगे। जिनको नहीं समझ, समझ में आता है मतलब उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। बायोप्सी का मतलब क्या है? बायो से ही आप समझ जाइए इतना कि बायो का मतलब क्या है, यहाँ पे जीवन है, मतलब जब हम किसी जीवित व्यक्ति के सेल्स की जांच करें, सेल्स का मतलब उनके ऊतकों को निकालें, जैसे किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति कैंसर से पीड़ित है तो उस जीवित व्यक्ति के उन ऊतकों को निकालें, उन टिश्यूज़ को निकालें जो कैंसर से पीड़ित हैं, फिर उस पर अध्ययन करें माइक्रोस्कोप लगा करके कि को क्या बीमारी हुई है, कैसे उसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है, उसमें कुछ सुधार आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर क्या उसकी हालत और बिगड़ रही है। तो एक तरीके से पूरा मेडिकल एग्जामिनेशन करें किसी भी जीवित व्यक्ति के टिश्यूज़ का, ऊतकों का, सेल्स का, तो वो कहलाता है बायोप्सी। ऑटोप्सी का मतलब क्या होता है, अगर कोई व्यक्ति मर गया है तो उसकी लाश का जब हम अध्ययन करते हैं, मेडिकल एग्जामिनेशन करते हैं टिश्यूज़ का, तो वो कहलाता है ऑटोप्सी। ध्यान रखिएगा, बायोप्सी जीवित व्यक्ति के लिए, ऑटोप्सी मृत व्यक्ति के लिए होती है। ये दोनों में डिफरेंस है। उल्टा अगर यूज़ कर दिया आपको तो नहीं समझ में आएगा, लेकिन जो पढ़ेगा उसको समझ में आ जाएगा कि आपको सही से डिफरेंस नहीं पता है। दोनों होते तो मेडिकल एग्जामिनेशन ही है, लेकिन एक जीवित व्यक्ति के लिए है और एक मृत व्यक्ति के लिए है जो व्यक्ति मर गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं अब बॉटनिस्ट। ये देखिए बायोलॉजी पढ़ा दिया, अब बॉटनी आ गया। बॉटनी का मतलब क्या होता है, बायो कि बायोलॉजी की ही एक ब्रांच होती है जो केवल और केवल किससे रिलेटेड होती है, प्लांट से रिलेटेड होती है, मतलब पौधों से रिलेटेड होती है कि पेड़ पौधे कैसे बढ़ते हैं, कौन सा पेड़ पौधा कौन सी जगह पे पाया जाएगा, किस पेड़ पौधे के लिए क्या ज़रूरी है, क्या मौसम में खिलेंगे, किस मौसम में फल देंगे, कितनी इनकी ग्रोथ होगी, कितने साल ये जीवित रहेंगे, कैसे इनको और बचाया जा सकता है, कैसे इनमें और सुधार लाया जा सकता है, कैसे दो पेड़ों को क्रॉस करके एक नया पेड़ बनाया जा सकता है। तो ये सारा कुछ जो भी अध्ययन होगा पेड़ों से संबंधित, वो किसके अंतर्गत आएगा, बॉटनी के अंदर। और ऐसा अध्ययन करने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा, बॉटनिस्ट। ठीक है, इसमें रूट वर्ड क्या है, बॉटन। बॉटन का मतलब होता है प्लांट, और फील्ड इसकी क्या है, बॉटनी। मतलब जो मेन फील्ड है वो क्या है, बॉटनी, और इसमें रूट वर्ड क्या है, बॉटन। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं जूलॉजिस्ट। जूलॉजिस्ट टर्म क्या है, बट जैसे मैंने आपको बताया कि बायोलॉजी तो आपका एक बड़ा सा टर्म है, इसके अंतर्गत एक आ गया बॉटनिस्ट। ठीक है, जो बॉटनी का अध्ययन करेगा। एक आ जाएगा जूलॉजिस्ट, जो किसका अध्ययन करेगा, अब जू से ही समझ सकते हैं। जू का मतलब क्या होता है, ऐसे याद रखिए, जू का मतलब होता है चिड़ियाघर, जहाँ पे जानवर रहते हैं। ठीक है, तो जूलॉजिस्ट कौन होगा, ऐसा साइंटिस्ट या ऐसा विज्ञानी जो एनिमल्स के ऊपर अध्ययन करे, डिफरेंट डिफरेंट तरह के, चाहे वो पक्षी हों, चाहे वो मछलियाँ हों, चाहे वो रेप्टाइल्स हों, कोई भी जानवर होगा, उनका जो अध्ययन करेगा वो क्या कहलाएगा, जूलॉजिस्ट कहलाएगा। देखेगा कि कौन सा जानवर कहाँ पे पाया जाता है, किसके लिए क्या सही है, क्या नहीं सही है, कोई बीमारी हो रही है तो उसका इलाज कैसे किया जा सकता है, उनकी सेल्स में क्या बदलाव लाए जा सकते हैं। तो ये सारा काम कौन करेगा, जूलॉजिस्ट करेगा। इसमें जो रूट वर्ड है वो क्या है, जियॉन है, जिसका मतलब क्या आता है, एनिमल से, और इसका जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है, वो जूलॉजी कहलाता है। और जो इस अध्ययन को करता है वो क्या कहलाता है, जूलॉजिस्ट कहलाता है। ओके, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं एन एंटमोलॉजिस्ट। एंटमोलॉजिस्ट एक और आ गया, ये भी आपका क्या है, बायोलॉजी की ही एक ब्रांच है, ठीक है। एक तो हमने पढ़ लिया प्लांट, एक पढ़ लिया एनिमल। अब ये एंटमोलॉजिस्ट कौन होंगे? एंटमोलॉजिस्ट वो व्यक्ति होंगे या वो साइंटिस्ट होंगे जो किसका अध्ययन करेंगे, छोटे मोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनका अध्ययन करते हैं। कीड़े मकोड़े जो होते हैं एनिमल्स में नहीं आएंगे, वो पेड़ पौधों में नहीं आएंगे, तो क्या उनका अध्ययन नहीं होगा? उनका भी अध्ययन होगा। और ये जो एंटमोलॉजिस्ट है बहुत ज़्यादा पुराना शब्द नहीं है, लगभग 1760 से 70 के बीच में ये शब्द आया था, उससे पहले खैर नहीं था, काफ़ी नया शब्द इसको कहा जा सकता है। एंटमोलॉजी अपने आप में विज्ञान ही 1760 से 70 के बीच में आया था। तो विलियम नाम के एक वैज्ञानिक थे, पूरा नाम तो खैर मुझे शायद याद नहीं आ रहा है, उन्होंने इसका एक अलग से शाखा बनाई और इसके बारे में पूरी एक बुक रिलीज़ की थी एंटमोलॉजी के नाम से, वहाँ से इस शाखा का अध्ययन शुरू हुआ था। तो एंटमोलॉजी में क्या आता है कि जितने भी तरह के छो-, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, फ्लाइज हो गई, बीज हो गई, उन सब का अध्ययन किया जाता है। देखिए लिखा हुआ है there are 650 hundred different species of insects and millions of individual of every species and this scientist is interested in every one of them. कि इतने सारे प्रजातियां होती हैं और उनमें भी वो इतने सारे कीड़े मकोड़े होते हैं, और जो इस तरह का साइंटिस्ट होता है वो सभी में इंटरेस्टेड रहता है, सबके बारे में देखता है कि कौन सा कीड़ा कहाँ पे पाया जाता है, किसकी क्या खासियत है, किससे क्या बीमारी हो सकती है, या फिर कौन कितने दिन तक जिंदा रह सकता है। ये सारी चीज़ें एंटमोलॉजिस्ट के द्वारा ही पॉसिबल हो पाता है। अब चलिए देखते हैं इसका ओरिजिन क्या है कि ये आपका शब्द बना है एन से और टॉम से। एन का मतलब होता है इन, ठीक है, और टॉम का मतलब होता है अ कटिंग। कटिंग का मतलब समझिए कि अगर कहीं पे कट रहे तो कहना कि flies, bees, beetles, wasps and other insects are segmented creatures. ये जो भी आपके ये इंसेक्ट्स होते हैं, फ्लाइज हो गई, बीज हो गई, बीटल्स हो गए, या फिर आप मॉस्किटोज ले लीजिए, मच्छर ले लीजिए, ये सब क्या होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं। सेगमेंटेड का मतलब ऐसा लगता है कि वो डिवाइडेड हैं, उनके अलग-अलग पार्ट साफ-साफ दिखते हैं। ओके, जैसे हम अगर अपने आप को देखें तो हमारा सर है, उसके बाद नीचे का पार्ट ऐसा नहीं कि आपको सीना अलग दिखेगा फिर पेट अलग दिखेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। लेकिन इनका सब कुछ अलग-अलग आपको दिखेगा और ऐसा लगेगा कि सारे के सारे जोड़े गए हैं आपस में, जैसे आप लीगो खेलते हैं उस तरीके से सब जोड़े गए हैं आपस में। तो इसीलिए इनका नाम क्या पड़ा है, एंटमो से पड़ा है। एंटमो का मतलब क्या होता है, इंसेक्ट। और इंसेक्ट यहाँ पे इनका मतलब क्या है, कटना, मतलब दो पार्ट में विभाजित होना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहें, जैसे ये आपके सामने ये एक बीटल है, तो आप देखेंगे कि ये जो मेनली तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं। एक तो होता है इनका हेड, ये आपका हेड हो गया, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि हाँ यहाँ से जैसे डिवाइडेड है। ये जो पार्ट होता है इतना, ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है थोरेक्स कहलाता है। थोरेक्स का मतलब होता है जैसे छाती हमारे होती है, सीना, उस तरीके का पार्ट। और पीछे वाला जो पार्ट होता है वो क्या होता है, एब्डोमेन, मतलब पेट। ये तीन पार्ट होते हैं, किसी भी आप, अ, इंसेक्ट को लेंगे तीन मेन पार्ट में डिवाइडेड होते हैं। ये सारे आपको ऐसा लगता है कि ये कटिंग इन है इनके सबके शरीर में, तो इसीलिए इनको एंटमो कहा जाता है और वहां से शब्द बना है एंटमोलॉजी। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अब इससे आपके कुछ शब्द और रिलेटेड क्या हैं उनको हम देखते हैं। जैसे इसी में अगर हम टोम का मतलब क्या होता है, कटना, मतलब टूटना दो पार्ट में। इसी के आगे अगर हम ए लगा दें, ए का मतलब क्या होता है, ए हमेशा क्या होता है, एंटी होता है। एंटी का मतलब कि उल्टा, ठीक है। अगर हमने ए टोम लगा दिया तो क्या हो गया, एटम हो गया। एटम का मतलब, एटम का मतलब समझते होंगे आप, मतलब वो सबसे छोटा कण जिसको दो पार्ट में डिवाइड करना पॉसिबल ना हो, वो क्या कहलाता है, एटम कहलाता है, ठीक है। तो अगर टॉम का मतलब क्या है, कटना, दो पार्ट में डिवाइड होना, तो एटम का मतलब क्या है कि वो पोजीशन, वो स्मॉलेस्ट पार्टिकल जिसको दो पार्ट में आप डिवाइड ना कर सकें, वो क्या कहलाएगा, एटम कहलाएगा। अब आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि एटम शब्द कहाँ से बना हुआ है। टॉम का मतलब है टूटना, दो पार्ट में कटना, आगे ए लगा दिया मतलब अब वो आगे नहीं टूटेगा। इसी से आपका एक शब्द बनता है एनाटॉमी, ठीक है। जैसे आपका ये एंटोमोलॉजिस्ट है, वैसे एनाटॉमी आपका शब्द का मतलब क्या है, originally the cutting of the plant और एनिमल टू डिटरमाइन स्ट्रक्चर। मतलब जब आप किसी भी एनिमल या फिर प्लांट के शरीर के या फिर उनके बॉडी के स्ट्रक्चर का अध्ययन करना चाहते हैं तो जो जब आप कट करते हैं तो वो क्या कहलाता है, एनाटॉमी कहलाता है। मतलब आपको देखना है कि कौन सा प्लांट या कौन सा एनिमल, उसके शरीर में क्या क्या चीज़ें हैं, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, तो उसके लिए आपको एनाटॉमी करनी पड़ती है उस जानवर या फिर उस पेड़ पौधे की। इसी से आपका एक टर्म बना है डिकोटॉमी। डिकोटॉमी का मतलब क्या है, डिको का मतलब क्या होता है, दो, ठीक है, दो, टू। टॉमी का मतलब स्प्लिटिंग इनटू टू। जब भी आप किसी चीज को दो पार्ट में तोड़-, तोड़ेंगे, काटेंगे, तो वो क्या कहलाएगा, डिकोटॉमी, ठीक है। इससे बहुत सारे शब्द आपके बनते हैं। जैसे अगर कोई बुक होती है दो पार्ट में डिवाइडेड होती है तो उसे क्या कहेंगे, डिकोटॉमी, ठीक है। इसी से एक शब्द आपका और बनता है क्या, इपीटोम। इपीटोम का मतलब क्या होता है, it may refer to a summary, condensation और एब्रिजमेंट ऑफ लैंग्वेज। मतलब जब संक्षिप्त रूप में आप किसी भी, आ, भाषा का इस्तेमाल करें या संक्षिप्त रूप में किसी भी शब्द का इस्तेमाल करें तो क्या कहलाता है, इपीटोम कहलाता है, ठीक है। एज अ समरी या फिर ब्रीफ कह सकते हैं तो क्या कहलाएगा, इपीटोम। मतलब पूरे पैराग्राफ को आपने बहुत ही छोटे पार्ट में तोड़ दिया है तो वो क्या कहलाएगा, इपीटोम। ओके, तो ये आपको समझ, समझ में आएगा क्या आपका रूट वर्ड और उससे क्या क्या शब्द यहाँ पे बने हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट वर्ड है आपका अ फिलोलॉजिस्ट। फिलोलॉजिस्ट का मतलब क्या है यहाँ पे समझिए। लॉजिस्ट आप समझते हैं, लॉजिस्ट मतलब लैंग्वेज से होगा, फिलो का मतलब मैंने आपको पहले भी बता रखा है, फिर भी नहीं जानते, मतलब प्रेम या फिर लाइक। तो फिलोलॉजिस्ट कौन सा पर्सन होगा, this person in short a student of linguistics, ancient and modern, primitive and cultured, Chinese, Hebrew, Icelandic, Slavic, Teutonic and every other kind of spoken now. मतलब कि ऐसा व्यक्ति जो हर तरह की भाषा, चाहे वो अभी यूज की जा रही हो, चाहे मॉडर्न में यूज की जा रही होगी, या फिर बहुत सालों पहले यूज की गई होगी, उसके बारे में अध्ययन करता हो, उसके बारे में जानता हो, पूरी समझ रखता हो, कौन सी भाषा का ओरिजिन कैसे हुआ, क्या कुछ शब्द वहाँ से लिए गए, कौन सी भाषा में और कौन से शब्द मिलाए गए, फिर उनको कैसे जोड़ा गया, मतलब पूरे लैंग्वेज, किसी भी लैंग्वेज के बारे में पूरी जो जानकारी रखता है उसे क्या कहते हैं, फिलोलॉजिस्ट। ठीक है, फिलोलॉजिस्ट का मतलब क्या होगा, ऐसा व्यक्ति जो कई सारी भाषाएं भी जान सकता है, ऐसा नहीं किसी एक भाषा को लेकर के ही हो। ठीक है, वैसे तो कई सारी भाषाएं जो व्यक्ति जानता है या बोलता है उसको हम कहते हैं पॉलीग्लॉट। पॉली का मतलब कई, पॉलीग्लॉट का मतलब कई भाषाएं बोलने वाला है, कई लैंग्वेज बोलने वाला। अब फिलोलॉजिस्ट का मतलब एक पूरा साइंटिस्ट होगा, वो समझ सकते हैं भाषाओं के टर्म में, तो हर एक चीज़ जानता हो, सिर्फ बोलना ही नहीं, उस भाषा का उद्गम कैसे हुआ, फिर उसमें और क्या भाषाएं जुड़ी, फिर क्या नई भाषा बनी, ये सब चीज़ें जो जानता हो क्या कहलाता है, फिलोलॉजिस्ट। अगर इसके रूट वर्ड को देखें तो लोगोस का मतलब वैसे तो हम समझते हैं स्टडी से होता है, किसी अध्ययन से होता है या फिर किसी साइंस से होता है, लेकिन लोगोस का एक अर्थ वर्ड या फिर स्पीच भी होता है, मतलब किसी भी तरह का शब्द या फिर बोलने से भी आपका रिलेटेड होता है ये वर्ड लोगोस। ठीक है, रूट वर्ड जो है। और फिलो का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया, लव या फिर लाइक, तो वहीं से शब्द बना है फिलोलॉजिस्ट। ठीक है, मतलब जो भाषाओं के प्रति प्रेम रखता हो या फिर शब्दों के प्रति प्रेम रखता हो वो क्या कहलाएगा, फिलोलॉजिस्ट। तो यहाँ से कुछ और टर्म बनते हैं फिलो को लेकर के, जैसे होता है फिलेंथ्रोपी, पहले ही मैंने बताया। एंथ्रोप ये आपका एंथ्रोपोस से बना हुआ है, एंथ्रोपोस का मतलब मैनकाइंड, फिलो का मतलब क्या, प्यार। ऐसा व्यक्ति जिसको मनुष्यता से प्यार हो, मानव जाति से प्यार हो, वो क्या कहलाएगा, फिलेंथ्रोपिस्ट। और ये जो आपकी प्रैक्टिस होगी क्या कहलाएगी, फिलेंथ्रोपी। ओके, इसी से बनता है फिलॉसफी। फिलो का मतलब तो आपको पता है, फिलो का मतलब क्या होता है, प्रेम या फिर लाइक, पसंद। सोफी क्या है, सोफोस से बना है, जिसका मतलब क्या होता है, वाइज, मतलब बुद्धि या ज्ञान, मतलब जिसको किससे प्यार हो, विजडम से प्यार हो, ज्ञान से प्यार हो, वो क्या कहलाएगा, फिलॉसफी कहलाएगा। ठीक है, और ऐसा व्यक्ति जो होगा वो क्या कहलाएगा, फिलोसफर। और ये जो शाखा होगी क्या कहलाएगी, फिलॉसफी। इसी से आपका एक शब्द बनता है या एक शहर का नाम है फिलाडेल्फिया। फिला मतलब क्या है आपका, फिलो से बना है लव। एडेल्फिया जो आपका शब्द है एडेल्फिया, इसका मतलब क्या होता है, ब्रदर। ये ग्रीक का शब्द है एडेल्फोस, जिससे बना है एडेल्फिया का मतलब क्या होगा, ब्रदर। मतलब इसे क्या कहते हैं, a city of brotherly love, मतलब एकदम भाईचारे वाली सिटी है ये फिलाडेल्फिया। इसी से आपका शब्द बनता है अ बिब्लोफाइल। फाइल का मतलब तो आप समझ गए होंगे, प्यार या फिर लाइक। बिब्लो का मतलब क्या, बुक्स। ऐसा व्यक्ति जिसको बुक्स से प्यार हो, या फिर कह सकते हैं वो बुक कलेक्टर हो। मत बुक कलेक्टर कब होगा, जब उसको बुक से बहुत ज़्यादा लगा होगा, तभी वो अलग-अलग तरह की बुक्स को कलेक्ट करेगा। ठीक है, तो ये भी आपका बनते हैं इससे शब्द, किससे, फिलो से। ध्यान रखिएगा, बहुत जगह पे आपको आता है और आसानी से आप समझ सकते हैं। आप नेक्स्ट हम चलते हैं असिमेंटिक्स्ट। असिमेंटिक्स्ट कौन होता है? असिमेंटिक्स्ट ऐसा पर्सन होता है कोई भी भाषा हो उसके जो वर्ड होते हैं उनकी मीनिंग से जिसको मतलब होता है उसको इससे मतलब नहीं हो कहाँ से उसका ओरिजिन हुआ या फिर कैसे कैसे वो शब्द डेवलप हुआ है, उसको उस शब्द के जो भी वर्ड लिखा हुआ है उसके मीनिंग क्या होगी उससे केवल मतलब होता है, वो क्या कहलाता है, सिमेंटिक्स्ट। ठीक है, ऐसा पर्सन क्या कहलाता है, सिमेंटिक्स्ट। कई बार कंफ्यूज होते हैं लोग फिलोलॉजिस्ट और सिमेंटिक्स्ट के बीच में। जो फिलोलॉजिस्ट होता है वो पर्सन देखता है कि किसी भी भाषा का उद्गम कैसे हुआ, कैसे वो भाषा आगे बढ़ी और सारी कुछ जो भी एक भाषा से जुड़ी चीज़ें होती हैं वो एक बड़ा टर्म है, काफ़ी वृहद टर्म है, ये उसका सबसेट हो सकता है। सिमेंटिक्स्ट कौन होगा? ऐसा पर्सन होगा या फिर ऐसा लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट होगा जो कि ये देखता है कि भाषाओं के बीच में या फिर लैंग्वेज के बीच में और शब्द जो लिखे गए हैं उनका मतलब क्या है, सिर्फ उससे रिलेटेड है, और वो जो मतलब निकलता है उसका क्या साइकोलॉजिकल कॉज हो सकता है, क्या इफेक्ट हो सकता है लोगों के ऊपर जब लोग कहते हैं या फिर लिखते हैं। तो वो जो पर्सन होगा जो केवल केवल इतने शब्द या फिर इतनी मतलब तक ही सीमित रहता है, केवल वो शब्दों की मीनिंग तक सीमित रहता है और उसका क्या असर होता है लोगों तक, उसका जो अध्ययन करेगा क्या कहलाएगा, सिमेंटिक्स्ट। ओके, नेक्स्ट देखते हैं सोशियोलॉजिस्ट। सोशियोलॉजिस्ट का मतलब क्या होता है? सोशियोलॉजिस्ट एक तरह का साइंटिस्ट होगा या फिर एक ऐसा स्टूडेंट होगा जो किसके बारे में अध्ययन करता है, सोसाइटी के बारे में अध्ययन करता है कि हमारे आसपास के जो लोग हैं, जो फैमिलीज़ हैं, जो कम्युनिटी है, उनका रिलेशनशिप कैसा है, आपस में कैसे रहते हैं, किस तरह की गवर्नमेंट आसपास उनके फॉर्म है, आपस में उनके क्या कस्टम्स हैं, उनके क्या बिहेवियर हैं, एक दूसरे के प्रति उनका व्यवहार कैसा है, क्या कुछ उनकी आदतें हैं। तो ये जो सारा अध्ययन होता है ये कौन करता है, सोशियोलॉजिस्ट करता है। और इसकी जो फील्ड होती है क्या कहलाती है, सोशियोलॉजी। ओके, ये शब्द किससे बनता है? ये आपका बनता है शब्द सोशियस से। सोशियस का मतलब क्या होता है, कंपेनियन। ओके, और इससे आपके शब्द और क्या-क्या बनते हैं, जैसे associate, social, socialise, society, sociable, anti social and a social. यहाँ पे मैं आपको एंटी सोशल और ए सोशल के बीच का डिफरेंस बताऊंगा। काफ़ी कंफ्यूजिंग शब्द होते हैं एंटी सोशल और ए सोशल। कई बार आप अगर नहीं सही समझते हैं तो उल्टा सीधा यूज कर सकते हैं इनको, लेकिन आप पहले ये समझ लीजिए शब्द कहाँ से बनते हैं और क्या इनका मतलब होता है। सब में आपका सोशल रहेगा, कॉमन रहता है, और इसका मतलब क्या होता है, कंपेनियन से। कंपेनियन का मतलब क्या होता है? कंपेनियन का मतलब साथी, जो आपके साथ रहता हो, आपके आसपास रहता हो, या फिर जो मित्र हो आपका, वो क्या कहलाता है, कंपेनियन। वहाँ से ये शब्द बना है, इसीलिए आप इसे क्या कहते हैं, सोसाइटी। सोसाइटी का मतलब आपके आसपास रहने वाले लोग। ओके, तो यहाँ पे हम समझते हैं एंटी सोशल पर्सन कौन होता है। एंटी सोशल पर्सन जो होगा वो, यहाँ पे शब्द समझिएगा, एंटी सोशल, सोशल होगा वो, लेकिन किस संदर्भ में होगा, एंटी। एंटी मतलब विरोधी, मतलब सोशल होने का मतलब क्या होगा कि आप सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, लोगों के साथ मिलजुल कर रह रहे हैं, हंस बोल रहे हैं। लेकिन अगर आप उसके साथ एंटी हो जाते हैं, मतलब आप लोगों से घृणा करते हैं, आप नहीं चाहते हैं कि लोग जो है आपसे बात करें, या फिर आप ऐसा कुछ करते हैं कि लोग आपसे बात ही नहीं करते, हमेशा आप डिस्ट्रक्टिव वे में सोचते हैं सोसाइटी के प्रति, तो आप कैसे पर्सन होते हैं? एंटी सोशल होते हैं। ध्यान रखिएगा, anti social person active person होता है, इनएक्टिव नहीं होगा। वो एक्टिव होगा लेकिन उल्टे अर्थों में एक्टिव होता है। वो सोसाइटी को साथ लेकर के नहीं बल्कि सोसाइटी को बिखेरने की कोशिश करता है, ठीक है। उसी के उल्टा अगर हम देखते हैं असोशल को, तो असोशल पर्सन क्या होता है? आ गया यहाँ पे असोशल पर्सन क्या होगा, एकदम वो क्या होगा, उसको मतलब ही नहीं है उसके आसपास कौन रहता है, कोई उससे बात करता है नहीं करता है, वो उससे मतलब नहीं, वो चाहता है कि उससे कोई बात ना करे और इसके लिए वो कुछ अलग से काम नहीं करता है, वो खुद ही अपनी दूरी लोगों से मेंटेन करता है, ठीक है। वो सोसाइटी के प्रति कोई उल्टा सीधा काम नहीं करता है जैसा कि एंटी सोशल पर्सन करेगा, ठीक है। जैसे टेररिस्ट वगैरह होते हैं, इनको हम क्या कहते हैं, एंटी सोशल पर्सन कहते हैं, ठीक है। मतलब वो समाज में विद्रोह फैलाने का काम करते हैं या फिर अलग थलग करने का काम करते हैं, तो वो क्या होते हैं, anti social person. Asocial person कौन होगा, जो जिसको समाज से मतलब नहीं, वो रहता तो समाज के बीच में ही है लेकिन उसको अपने आसपास के रहने वाले लोगों से कोई मतलब नहीं, वो केवल अपने काम से मतलब रखता है और दूसरों के साथ ना तो इंटरेक्ट करता है ना तो उसको इसमें कोई खुशी मिलती है, ठीक है। मतलब वो ना तो कुछ हानिकारक करता है सोसाइटी के लिए, ना तो कुछ लाभदायक काम करता है, वो केवल अपने से मतलब रखता है। तो ऐसा पर्सन क्या कहलाता है, असोशल पर्सन कहलाता है, ठीक है। तो एंटी सोशल और असोशल में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। तो ये थे आज के दस शब्द, दस शब्द जो कि SCIENCE और SCIENTIST के ऊपर डिपेंडेंट थे और काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा क्या इनके रूट वर्ड्स हैं। और रूट वर्ड्स जैसे जैसे हम आगे पढ़ते जा रहे हैं हमारी जो नॉलेज है वो और बढ़ती जा रही है और देख रहे हैं कि कैसे हम शब्दों को तोड़ करके उनके अर्थ आसानी से निकाल ले रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप इसी तरह इसको देखते रहेंगे तो आपकी जो वर्ड पावर है english में काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी और एक दिन आप भी कोई भी शब्द देखेंगे तो उसका अर्थ आसानी से निकाल पाने में सक्षम होंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा और बताइएगा कि क्या कुछ और इसमें जोड़ा जा सकता है जिससे आपकी वोकेबलरी और इम्प्रूव हो सके। अपने सुझाव देना ना भूलें। वीडियो अगर पसंद आया है तो दो सेकंड का टाइम निकाल करके आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर करें अपने उन दोस्तों के साथ जिनको english को लेकर के बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे लोगों की समस्या होती है। वो english तो इंप्रूव करना चाहते हैं लेकिन vocabulary के ऊपर ध्यान नहीं देना चाहते हैं, वो सोचते हैं वो english कहीं और से इंप्रूव होगी। ग्रामर के कुछ रूल्स पढ़ के आपकी english नहीं इंप्रूव होने वाली अगर आपकी vocabulary अच्छी नहीं है। Vocabulary अच्छी है फिर आपको ग्रामर के रूल्स काम आएंगे और आप आसानी से कर पाएंगे उन सारी चीज़ों को, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और आपकी प्रिपरेशन और अच्छी होती रहेगी। english आपकी बहुत अच्छे से इंप्रूव हो जाएगी। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.